कॉकरोच, आप उसे भगाइए ना। मैं कैसे भगाऊं? मुझे भी कॉकरोच से डर लगता है, मैं भी नीचे नहीं उतर सकता। ये क्या बोल रहे हैं आप? आप तो पहलवान हैं, आपको कैसे डर लग सकता है? मैं पहलवान हूँ, ये बात कॉकरोच को तो नहीं मालूम है ना? और तुम यहाँ सुरक्षित हो, कॉकरोच यहाँ नहीं आएगा। ये क्या कर रहा हूँ मैं? वृंदा तो डर के मारे भूल गई है कि वो कहाँ है, लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत है। नीचे उतरो। नीरव ने तेज आवाज़ में बोला तो वृंदा को भी होश आ गया कि वो कहाँ है और किस हालत में है। वो बेड पर से तो उतर गई, लेकिन डर के मारे अभी भी वो एक कोने में दुबक कर खड़ी थी। समझ नहीं आता कहाँ सोऊं मैं, नीचे कॉकरोच है लेकिन कोई उसे भगा नहीं रहा और मैं ऊपर नहीं सो सकती। आपका हाथ मेरे ऊपर आ जाता है तो मेरा दम घुटने लगता है। अरे अरे बस करो, तुम ये बात बात पर छोटी बच्ची की तरह रोने क्यों लगती हो? कोई भी बात हो तो बस तुम्हारे आंसू निकल आते हैं। रुको, मैं भगाता हूँ कॉकरोच को। कॉकरोच भगाकर नीरव ने वृंदा की ओर देखा जो बिस्तर पर बैठी थी। नीरव समझ गया कि उसका इरादा नीचे सोने का नहीं था। उसने भी झट से चटाई बिछाई और कल की तरह ही नीचे सो गया। अगली सुबह जैसे ही वृंदा की आंख खुली वो बाहर जाने लगी। सुनो, आ, आज मैं वापस जा रहा हूँ, अपना ध्यान रखना और कभी मन करे तो मुझे कॉल कर लेना, मुझे अच्छा लगेगा। नीरव ने बड़े मुश्किल से ये कहा था, लेकिन वृंदा ने कुछ बोला नहीं और वहाँ से चली गई। मैं पहली बार देश से बाहर जा रहा हूँ और वृंदा ने मुझे शुभकामना भी नहीं दी। क्या वो मुझे इस लायक भी नहीं समझती कि मुझसे दो बातें कर सके? थोड़ी देर बाद, बाबूजी मैं निकल रहा हूँ, ये बादाम के लड्डू हैं, इन्हें ले लीजिए। ये सब कहाँ लेकर जाऊँगा मैं? दो दिन बाद फ्लाइट है और वहाँ ये सब इधर उधर हो जाएगा। अरे लेते जाना, कितनी बकवास करता है तू, इतना छोटा सा तो डिब्बा है, वैसे भी बहू ने बड़ी मेहनत से बनाया है। ठीक है, रख लेता हूँ। थोड़ी देर बाद नीरव दिल्ली जाने वाले ट्रेन पर बैठा था। दिल्ली से सभी खिलाड़ियों को दो दिनों बाद सियोल जाना था। मैं भी कितना बड़ा गधा हूँ, सोच रहा था कि आखिर निकलते समय तो वृंदा कुछ बोलेगी, लेकिन उसने एक शब्द भी नहीं कहा। वृंदा का ख्याल आते ही उसे उन लड्डुओं का ख्याल आया। उसने डिब्बा खोला तो पाया कि उसमें एक खत रखा हुआ था। उसने पढ़ना शुरू किया। पहलवान जी, मुझे मालूम है कि आपको मेरा बनाया हुआ खाना पसंद नहीं आता, लेकिन इस बार मैंने कोशिश की है कि ये लड्डू आपको पसंद आए। रात में कॉकरोच भगाने के लिए धन्यवाद।
विदेश में अपना ख्याल रखिएगा और प्रतियोगिता के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। मुझे यकीन है कि आप मेडल लेकर ही लौटेंगे और सबका सपना पूरा करेंगे। खत पढ़कर नीरव का दिल खुशी से झूम उठा। उसने एक लड्डू उठाया और मुंह में रख लिया। तुम अगर करेला भी खिलाओगी तो मैं खुशी खुशी खा लूँगा। आगे की कहानी अगले वीडियो में। कहानी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।